हेलो फ्रेंट्स थैंक्स वर कमिंग इन दिस वीडियो आज हम इस वीडियो में देखेंगे एमजान में जब हम एफिलेट अकॉंट क्रियेट कर लेते हैं उसके बाद पेमेंट इंफॉर्मेशन का ओप्सन होता है वो कैसे हम फिल करें और कैसे टेक्स इंफॉर्मेशन डालें अगर हमें यह सही से नहीं पता होता तो हमारा पेमेंट नहीं आता है तो आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप सही से पेमेंट इंफॉर्मेशन और टेक्स इंफॉर्मेशन एमजान एफिलेट अकॉंट में डाल सकते हैं तो आपको लेके चलते हैं अपनी लैप्टॉप क की information add कर सकते हैं bank account की information जिसमें आपका money आएगा ठीक है and tax information भी आपको add करनी पदेगी यह दोनों mandatory होते हैं जब भी आपका affiliate account में आप account add करते हैं ठीक है तो हम चलते हैं अपने account की तरफ यहाँ पर आपको simply Gmail ID जो दिख रही है ना इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर account setting option आ रहा है इस पर क्लिक कर देना ठीक है जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह पेज ओपिन हो जाएगा ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर बोल रहा है कि अगर आप के एक 1000 minimum earning हो जाएगी ना तो आपको क्या होगी बैंक अकाउंट में नंबर आ जाएंगे मतलब की रुपए आ जाएंगे 1000 मतलब की 1000 कम होतने तो नहीं आएंगे और यहाँ पर आपको हमेशा याद अखना पूश लाएं ऑपको फिल करने हम यहाँ पर सिंपली अपना नाम कर देते हैं आपको पूश रहा है बैंक अकाउंट का नंबर डालो ठीक हम यहाँ पर नंबर डाल देतें ते हैं यहां पर confirm bank account number आ रहा है यहां पर confirm भी कर देना है ठीक Join में कर दिया महिं का नाम पूछ रहा है मैंने बैंक का नाम डाल दिया इस्व कोड मांग रहा है मैंने डाल दिया ठीक है अब यह सब सब confirm हो गया पस इतना सही काम करना है और आपको यह याद रखना है कि आपने जो bank account का number डाला है वो सही है कि नहीं है ठीक है वो आपको ज़रूर याद रखना ठीक है यह सब confirm हो चुका है एक बार फिर से देख लेते हैं and again हमें कि करना है submit पर click कर देना है जैसी हम submit पर click करते हैं अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आ गया payment information updated successfully से देख सकते हैं कि मेरी payment की information successfully add हो चुकी है ठीक है दोस्तों अब हम देखेंगे कि कैसे हम India current tax status मतलब कि जो incomplete दिखा रहा है tax information यहाँ पर message यो कर रहा है इसे हम fill कर सकते हैं तो हमें simply इस पर click कर देना है एक बार जैसे हम India current tax status पर click करेंगे हमाँ पास यह open हो जाएगा page जिसमें हमाँ पास लिखा रहा है tax information interview यहाँ पर हमें what is the your tax classification यहाँ पर मुझे simply individual select करना है ठीक है अब यहाँ पर नाम पूछ रहा है कि तो हमें अपना simply नाम यहाँ पर type कर देना है ठीक है अखास भारत तो आज यहाँ पर अब हम नीचे आते हैं यहाँ पर हमसे provide your pain card का number पूछ रहा है तो यहाँ पर simply हमें pain card का number open डाल देना है फिल कर देना है और जैसे नीचे आएंगे तो हमसे पूछ रहा है do you have a lower tax deduction certificate issued by the income tax authority द्वारा income tax होती है उसके द्वारा आपके पास एक certificate है नहीं कि no यार मेरे पास lower tax deduction certificate नहीं है देन इस पर move हो जाते हैं हम नीचे आते हैं यहाँ पर हमसे signature का बोल रहा है तो हम simply अकास भारत द्वा सिंगनेचर करते हैं तो हमने signature कर दिए अब यहाँ पर हमें क्या करना है submit क्लिक कर देना है जैसे हम submit पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि अब हमारा जो था वो एड हो चुका है यहाँ पर इंडिया सर्विज स्टेटस कंपलीट यहाँ विद होल्डिंग रेट 0.75 दिख रहा है और रीटेक क्या फिर से बरना जाते हैं कि नहीं हम फिर से नहीं बरना जाते हैं और ओक और किलिक करना है यहाँ पर exit इंटर्व्यू पर क्लिक कर देना है कि हमारा जो इंटर्व्यू ले रहाता है हमादन वो फिनेस हो चुका है अब यहाँ पर आप टेक्स यहाँ पर देख रहे हैं चेंज यूट टेक्स इंफॉर्मेशन यह आपकी कंपलीट आ चुकी है यहाँ पर अभी क्या रहा था इनकंपलीट तो अब क्या आरा है इंप् कि हम लोग फिल कर चुके हैं तो ठीक तो दोस्तों कैसे लगा आपको ये वीडियो आई होप कि आप समझ गए होंगे कि कैसे Amazon affiliate account में payment information डालते हैं और कैसे हम लोग टैक्स information डालते हैं तो आई होप कि आप ये दोनों चीज़े समझ गया हैं अगर इस चैनल पर हैं नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्स वीडियो पर ये Amazon की पूरी एफिलेट की सीरीज मैंने बनाई है वन वाई वन आप सब देख लीजिए पॉलिसी जरूर देखना अगर आपको नहीं पता हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो बाद नेक्स टॉपिक के साथ